रूपा और लैला बहनें थीं। वे दोनों परियां थीं। लैला एक अच्छी परी थी और उसके पास सुंदर पंख थे, जबकि उसकी बहन रूपा, जो अपनी बहनों से बेहद ईर्ष्या करती थी क्योंकि उसके पंख कौवे की तरह बदसूरत थे, वह अपनी बहन से नफरत करती थी। हालांकि लैला अपनी बहन से प्यार करती थी, चाहे वह कुछ भी करे। रूपा अक्सर रंगीन बगीचों में जाती और अपने पंखों में लगे फूलों के सुंदर रंगों को चुरा लेती ताकि वह सुंदर दिख सके। लेकिन जब लैला यह देखती तो वह अपने जादू का उपयोग करके बगीचे के रंगों को वापस कर देती। रूपा ने ऐसा तब तक जारी रखा जब तक कि पूरा गांव बेरंग नहीं हो गया। इससे लोग काफी परेशान हो गए। रूपा गुलाब के रंगों को चुरा लेती थी जो उसे सुंदर बनाते थे। वह भूमि में रहने वाली परियों के पंख भी चुरा लेती थी। इसलिए एक दिन एक नागिन लैला से मिलने आई, जिसने रूपा की शरारतों के कारण अपनी पूंछ खो दी थी। नागिन ने कहा,
ओह लैला, मैं बहुत दुखी हूँ क्योंकि तुम्हारी बहन ने मेरी पूंछ चुरा ली है, जिसके कारण मैंने वापस सांप में बदलने की अपनी क्षमता खो दी है। उसने मेरी मत्स्यांगना मित्र की पूंछ और मेरी परी मित्र के पंख भी चुरा लिए हैं और पूरा गांव काला और सफेद हो गया है। मैं तुमसे विनती करती हूँ कि कृपया कुछ करो, इससे पहले कि हर कोई अपनी शक्ति खो दे और रूपा उनका गलत इस्तेमाल करे।
लैला यह सब सुनकर निराश हो गई और वह जानती थी कि उसे अपनी बहन को रोकने के लिए कुछ करना होगा, क्योंकि वह जानती थी कि उसकी बहन के इरादे गलत हैं। उसने नागिन से कहा, चिंता मत करो, मैं सुनिश्चित करूंगी कि तुम और तुम्हारे दोस्त अपनी शक्तियां वापस पाएं। लैला ने अंततः अपनी बहन का सामना करने का फैसला किया। उसने अपनी बहन के रंगीन महल में प्रवेश किया, जिसने उसे दिखाया कि उसकी बहन कितनी शक्तिशाली हो गई। मुझे यकीन है कि आप मुझे इन सब से रोकने के लिए यहाँ हैं, लेकिन आप गलत हैं, क्योंकि मैं अब हार नहीं मानने वाली। मैंने अब परी भूमि पर शासन करने का फैसला किया है और कोई भी मुझे इससे नहीं रोक सकता है। वह हंसी लैला ने उत्तर दिया, हाँ, मैं यहाँ आपको रोकने के लिए आई हूँ। इससे पहले कि कुछ गलत हो जाए। इतना जादू आपके लिए खतरनाक है, आपको इसे रोकना होगा इससे पहले कि यह आपको कोई नुकसान पहुंचाए। आपने जो शक्तियां चुराई हैं उन्हें वापस करने के लिए तैयार हो जाएं। रूपा क्रोधित हो गई और उसने कहा।
मैं किसी की शक्ति वापस नहीं करने जा रही हूँ। यह सब अब मेरा है और इससे पहले कि मैं आपका सारा जादू भी ले लूं, आप इसे मुझसे लेने की हिम्मत न करें। मैं अपनी सुंदरता और इस महल को नहीं दूंगी। सभी को मेरी बात माननी चाहिए। लैला ने कहा, बस बहुत हो गया रूपा। यह सब बकवास दोनों बहनों ने तब तक बहस की जब तक कि रूपा क्रोधित नहीं हो गई और उसने अपनी बहन की शक्तियां लेने के लिए अपनी जादुई छड़ी निकाल ली। उसने कहा, हा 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 हा, बस तब तक प्रतीक्षा करें जब तक मैं आपकी शक्तियां और सुंदरता छीन नहीं लेती। आपके पास बहुत शक्तियां होनी चाहिए। उसने अपनी छड़ी लैला की ओर इशारा की और उसकी शक्तियां लेना शुरू कर दिया। लैला कुछ नहीं कर सकी और उसके हाथ रंगहीन हो गए क्योंकि उसके सभी रंग और शक्तियां रूपा की छड़ी में चली गईं। लैला के पंखों ने भी अपना रंग और शक्तियां खोना शुरू कर दिया। हालांकि जैसे जैसे रूपा ने अपनी बहन का जादू छीनना जारी रखा, उसकी जादुई छड़ी का गोला बड़ा और बड़ा होता गया क्योंकि लैला के पास बहुत शक्ति थी। छड़ी इतनी बड़ी हो गई कि वह टूट गई और सभी का जादू उनमें वापस आ गया। परिलोक एक बार फिर रंगीन हो गया और रूपा बदसूरत कपड़ों और बिना पंखों वाली एक सामान्य लड़की में बदल गई। लैला ने कहा, देखो, मैंने तुमसे कहा था कि यह तुम्हारे लिए हानिकारक होगा। अब तुमने अपना जादू भी खो दिया है। सभी जलपरी, परियां और नागिन को उनकी शक्तियां वापस मिल गईं।